कि वो आके वो जो देख रहे हैं, वो जो सुन रहे हैं, उसके बारे में वो क्या कहेंगे। अब्दुल वहाब बलोच।
स्टेज पे बैठे लीडरान कराम और मुख्तलिफ़ तंजीमों और अखबारात की जानिब से आए हुए मेहमान गरामी और इस गोठ के साथियों, हमने उस दिन सुना कि जब बहरिया टाउन यहाँ दाखिल हुआ तो इस चीज़ को महसूस करते हुए हमारे कामरेड यूसुफ मस्ती ख़ान और दूसरे खालिक जुनेजो साहब ने जो है फ़ौरन इंडिजीनियस कमेटी बनाई कि ताकि यहाँ के मुकामी लोगों की ज़मीनों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एक ऐसी तहरीक बनाई जाए, एक ऐसी कमेटी बनाई जाए जो तहरीक का काम करे। जब हम शुरू में यहाँ आए तो बहुत से, बहुत कम लोग इस तरफ तवज्जो दे रहे थे और हत्ता कि मीडिया इसको बिल्कुल कवर करने के लिए तैयार नहीं था। मलिक रियाज़ का इतना खौफ था या उसका इतना जो है मीडिया पर जो है नवाजिशें थीं कि कोई दो लाइन की ख़बर भी छापने के लिए तैयार नहीं था। हमें याद है कि फैज़ गबोल साहब ने जब यहाँ स्टैंड लिया तो फिर लोगों ने भी बाहर निकलना शुरू किया और जो है आवाज़ जो है वो बढ़ती चली गई। फिर इसी बहरिया टाइम टाउन को जो है बेड़िया का, बेड़िए के नाम से जो है लोगों ने पहचाना। आज वो बेड़िया किस शक्ल में है वो हम सब के सामने है। हम देख रहे हैं कि मकामी लोग यहाँ पर किस तरह जो है मुतासिर हैं। आए रोज़ कभी पुलिस और कभी रेंजर्स आकर यहाँ जिस तरह धमकियाँ देकर लोगों पर मारपीट कर कर, तशद्दुद कर कर जो है लोगों को खौफज़दा कर रहे हैं कि लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ यहाँ के उन तमाम जो है मकामी लोगों को और ख़ासकर उन बलोच ख़वातीन को भी कि जिन्होंने आगे बढ़कर जो है इस इसका मुकाम को कि संगता और दोस्ता अंचू के ये मसला धीमा रहो गए तो मैं इस तरह फ़र्ज़ है कि माँ दुरो दर ब्याएँ और ये तहरीक के गुने शामिल भी भई।
चिया के मर्ची अगर माँ वती ये ज़मीनानी तहफ़्फ़ुज़ न कने बांदा कसी नहीं ते मारा जो से बचाइंत न का। मई सरा फ़र्ज़ है कि माँ ये तहरीका देमा बिबरी और जो से वती हर जदोजहद के अदा कने गए वाकई माँ सलाम कने हम माता भी सलाम कने कि जो मर्ची ये जो गोना मई गोना बाहर आ तो माँ हमें गप्पा नहीं होने शुमार चीज़ मिन्नतवार।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पहले तमाम आने वाले मीडिया के पार्टनर और साथियों को मोस्ट welcome कहते हैं कि काफ़ी दूर से आप लोग आए हैं, thank you. Clipping होनी चाहिए इन लोगों के लिए कि यकीनन मैं समझता हूँ। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कल अगर इससे पहले अमानुल्लाह भाई ने आपको बता दी तो वही है, मैं कल मौजूद था, शाम के तीन बजे मैं पहुँचा था यूनिवर्सिटी से जब गेट के पास, तो उन्होंने मुझे अंदर आने नहीं दिया। काफ़ी देर तक मैं खड़ा रहा। मेरा एक गेम है क्रिकेट, मैं समझता हूँ कि मैं यहाँ पर एक इवेंट चला रहा हूँ, मैं समझता हूँ कि जहाँ के ग्राउंड आबाद होंगे वहाँ के हॉस्पिटल वीरान होंगे। तो मेरा एक मकसद था, मैं वहाँ पे खड़ा रहा, मुझे यहाँ पर आना था तो उन्होंने आने नहीं दिया। उसके बाद काफ़ी लोग थे मेरे साथ मौजूद थे जिनके पास फैमिलियाँ थे, बच्चे थे। उसके बाद हम लोग इस मसले को हल करवाना चाहते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी उम्मीद अली और हाजी अमीरुद्दीन ने इस मसले को हल किया, मगर इन्होंने बहरिया टाउन के मुलाजिमों ने छुप के अपने गाड़ियाँ बिल्कुल छुपा दी। जब ये मसला हल हो रहा था तो तीस से पैंतीस गाड़ियाँ हमला करना हमारे लड़कों के ऊपर हमला करना शुरू कर दिया, हमें पता भी नहीं चला। तो जब हम लोगों ने फिर उनके साथ हमला करना शुरू किया हमारे लड़कों ने, तो उन्होंने गाड़ी इतनी स्पीड में, जो कि हाजी उम्मीद अली मैं समझता हूँ जानबूझ के इन्होंने हमला किया। अल्लाह पाक जिसको ज़िंदगी देता है तो कोई कुछ नहीं कर सकता। जो वाक़यात है इससे पहले कभी भी हम आते हैं तो गेट पे चेकिंग होता है, एन आई सी वगैरह। ये पहले जब होते थे एक ज़माना हम ऐसे आते थे कोई पूछने वाला नहीं था। मैं समझता हूँ मैं वज़ीर आज़म साहब सिंध के वज़ीर आला से यही अपील करूँगा कि इनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए और हम पीछे हटने वाले नहीं हैं और इंशाअल्लाह पीछे नहीं हटेंगे। डट के इनके साथ हम मुकाबला करेंगे, इनको दिखाएंगे कि ये जो जितने ज़मीनें थे ये हमारे बिरादरी के थे, इन्होंने कब्ज़े किए, इन्होंने छीनी है। अमानुल्लाह भाई ने आपको पहले कहा था कि ये कागजात लेके जाते थे बेचारे रोड, अब यकीनन सिक्योरिटी की जॉब कर रहे हैं या मजदूरी कर रहे हैं वहाँ पे, उनको पता नहीं। आजकल एक ज़माना आ गया कि कोई भी के गाँव के अंदर जो आटा और चीनी लेके जाता है तो उनकी भी सामान की तलाशी होती है कि ये बहरिया को सामान तो नहीं है, मगर काफ़ी अफसोस होता है इनके ऊपर। यकीनन मैं आप लोगों का बहुत शुक्रिया और काफ़ी बातें हैं, हमारे साथी बहुत आने वाले हैं जो कि आपको इसके बारे में बताएंगे। Thank you, बहुत शुक्रिया तमाम मीडिया, thank you.
हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान जितने भी आए हुए हैं हम उनको welcome करते हैं और हमारी बहनें भी मीडिया की तरफ से आए हुए हैं, हम उनको welcome करते हैं। उसके बाद जो भाइयों ने बताया कि दस साल से यहाँ जो मसला चल रहा है बहरिया टाउन का, तो वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है, सबको पता है कि बहरिया टाउन यहाँ पे क्या जुल्म व मज़ालिम कर रही है गरीब आवाम के साथ।
तो उसके बाद कल जो हुआ, यहाँ पे सबसे पहले मसला ये है कि सर जितने भी गोठ हैं उनको मतलब जेल के मानंद बना के रखा हुआ है। अली मोहम्मद गबोल गोठ का विज़िट आप करें, उसको पूरा चार दीवारी लगा के उसको एक जेल की तरह बनाया हुआ है। वहाँ पे कोई जाने का आने का मतलब कुछ है, है ही नहीं। तो उसके बाद हम सीएम सिंध से अपील करते हैं, जो आला अफसरान हैं उनसे करते हैं कि बराए मेहरबानी इस पे नोटिस लिया जाए और इस मसले को हल किया जाए। Thank you.
अब हाजी अली मोहम्मद गोठ के राशि आपसे अपने मसाइल और जो मज़ालिम उनके साथ रवा रखे गए हैं उनके बारे में बताएंगे।
अस्सलाम भाई हमारे साथ जुल्म है और नहीं कोई मस्जिद बचा हुआ है, नहीं कोई कब्रिस्तान बचा हुआ है। मैं हाजी अली मोहम्मद गोठ से बात कर रहा हूँ और और आके देखें हालत क्या हमारा हालत है, गांव का क्या हालत है। बिल्कुल जाम किया गांव को, कोई बच्चा नहीं निकल सकता है, कोई बंदा निकल नहीं सकता है, कोई रोड छोड़ा ही नहीं। अब हम मजबूर हैं और बराए मेहरबानी मीडिया वाले सबको कह रहे हैं, हुकूमत को कह रहे हैं कि हमारा हिफाजत करें। <clears throat> बड़ा मेहरबानी, शुक्रिया।
अब इसके बाद मैं मालिक गबोल को दावत देता हूँ कि वो आके अपने ख़यालात का इजहार करें।
अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि जो है ना वो दो कदम भर के हमारे यहाँ इलाके में आए और हमारे मसाइल सुनने के लिए। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि कल जो वाक़या हुआ है यहाँ बहरिया टाउन में, इन लोगों ने जो है ना सरासर जुल्म करके रखा हुआ है गोठ वालों के ऊपर। और जैसे कि आप लोगों के सबके इल्म में है कि हमारी गाड़ी वहाँ से अंदर आ अंदर से बाहर आ रही थी तो इन लोगों ने गेट पे रोक के उसके जो है ना शीशे तोड़ दिए बदमाशी की वजह से, और ये अपने आप को बदमाश समझते हैं। तो उसी मामले को जुम्मे नमाज़ का टाइम हो रहा था, नमाज़ से फ़ारिग होकर हम जैसे ही इनके पास आए मामले को सुलझाने के लिए कि भाई गाड़ी क्यों तोड़ा, किस वजह से तोड़ा, किस बिना पे तोड़ा, कोई जुर्म है, कोई देने के लिए है, हम देने के लिए तैयार हैं, आपके ऊपर है, आप दे दो। तो इन लोगों ने जो है ना उस मामले को सुलझाने के बदले और उलझा दिया और सिक्योरिटी गार्ड भर के आए और हवाई फायरिंग की। जो हवाई फायरिंग की पिस्टल हाथ में लेके, और वीडियो मेरे पास अवेलेबल है, मौजूद है। सीएम साहब से दरख्वास्त है, वज़ीर आला, वज़ीर सिंध और वज़ीर आज़म से रिक्वेस्ट है, वीडियो अवेलेबल है। इन लोगों ने जो फायरिंग की, मैं तो ये समझता हूँ आज तक हमारे जो सीएम है सिंध के, उसने पुलिस फोर्स को भी इजाज़त नहीं दी कि आप जो है ना सामने अवाम को शूट करें। और इन लोगों ने को मलिक रियाज और मलिक अली ने यही शूट दिया है कि आप जो है ना अवाम को शूट करें। इन लोगों ने बाकायदा अपने मुंह से कहा है कि हमें ऊपर से ऑर्डर है। इनके ऊपर कौन है? इनके ऊपर यही मलिक अली है और मलिक रियाज है।
तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मीडिया से कि बराए मेहरबानी हमारी आवाज़ को उठाएँ और इस मामले का कोई ना कोई हल निकालें। ये कोई एक दिन की बात नहीं है, जब से बहरिया स्टार्ट हुआ है उसी दिन से लेकर आज तक ये गरीब आवाम के साथ जुल्म किए जा रहे हैं। हमारे यहाँ अंदर तकरीबन 20 से 25 गोठ आबाद हैं और इन लोगों का ख़याल यही है कि हम मेन गेट बंद करेंगे, जो अंदर गोठ आबाद हैं वो जो है ना ख़ुद ब खुद ज़लील होके बाहर जाएंगे। लेकिन इनकी ये सोच गलत है। हम यहाँ हैं, यहाँ रहेंगे और हमेशा यहीं पे रहेंगे। ये कान खोल के सुन लें। और दूसरी बात ये है कि बदमाशी इनकी नहीं चलेगी। हमारे को भी फायरिंग करना आते हैं, असला हमारे पास भी रखा हुआ है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन इजाज़त नहीं है। जहाँ असलहा चलाने की इजाज़त है वहाँ पे असलहा चलाएं। ये तो सरासर जो है ना साफ साफ कह रहे हैं कि हमें इजाज़त है बदमाशी करने की और जो है ना मलिक रियाज़ ने, मलिक अली ने हमें सौ फ़ीसद इजाज़त दी है असलहा चलाने की। तो बराए मेहरबानी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी यहाँ पे बहरिया के जितने भी हैं, कर्नल हैं, जनरल हैं, मेजर हैं, जो भी हैं, हम किसी से डरने वाले नहीं हैं। अगर वो गोली चला रहे हैं सामने तो चलाएं, बाकायदा वीडियो भी मौजूद है मेरे पास। हम सामने बिल्कुल कल आए थे, हमने कहा फायरिंग चलानी है तो चलाओ, बिल्कुल सामने चलाओ, सीने पे चलाओ। और उन लोगों ने हवाई फायरिंग की। हवाई फायरिंग करने के बाद हम जब उसके ऊपर झपके, उसको गले से पकड़ा और पुलिस वहाँ पे मौजूद थी, पुलिस की निगरानी में फायरिंग हो रही थी और पुलिस वाले ने भी कुछ नहीं बिगाड़ सका उसका। और उसने दूसरी फायरिंग की, दूसरी फायरिंग करने के बाद तीसरी फायरिंग की। उसके बाद जो है ना इन लोगों ने गेट बंद किया। गेट बंद करने के बाद जो है ना फिर हम लोग आए और जो है ना पूरी गोठ, पूरी जितने भी गोठ अंदर आबाद हैं, बाहर आबाद हैं, सब आए। और उसके बाद जो है ना इन लोगों ने फिर दोबारा बदमाशी शुरू की, दोबारा ये गाड़ियों पे आए और जो है ना दोबारा फायरिंग की। हमारे एक बंदे को 120 के स्पीड से गाड़ी उसके ऊपर चढ़ाई है और वो वीडियो भी हमारे पास अवेलेबल है, सारी सबूतें हमारे पास अवेलेबल हैं। तो बराए मेहरबानी तो मीडिया से दरख्वास्त है कि इस चीज़ों को देखा जाए और इन बातों को जो है ना आगे पहुंचाया जाए। सीएम साहब से रिक्वेस्ट है, वज़ीर आला से, वज़ीर आज़म से और चीफ जस्टिस से, डीजी रेंजर्स से, सबसे रिक्वेस्ट है कि बराए मेहरबानी हमारे को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए, क्योंकि ये गुंडा, ये बदमाश और इससे जो है ना रोज़ ब रोज़ जुल्म किए जा रहा है हमारे ऊपर। बराए मेहरबानी इससे जो है ना हमें निजात दी जाए। अंदर हमारी ज़मीनें आबाद हैं, ज़री ज़मीनें हैं और जो है ना गोठें हैं। और दूसरी बात यह है कि अब हम बहरिया से बाहर, बहरिया से बाहर अगर हम अपना कोई प्रोजेक्ट शुरू करें, कोई घर बनाएं, वहाँ पे पुलिस पहुँच जाती है। भाई सरकारी ज़मीन है, क्यों बना रहे हो, किस वजह से बना रहे हो, किस बिना पर बना रहे हो। और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, बहरिया टाउन का अंदर का जो ज़मीन है वो सत्तर फ़ीसद सरकारी है, उससे पूछने वाला कोई नहीं है। ये कहाँ का इंसाफ है? तो बराए मेहरबानी हमें इंसाफ दी जाए, इंसाफ फराहम किया जाए। और जिन लोगों ने, ये जो मेजर थे, कैप्टन जाहिद भी था, अहमर भी था, आबिद भी था, बहुत सारे थे, इन लोगों ने जो फायरिंग किया है इनके ऊपर एक्शन लिया जाए, एफआईआर किया जाए और इनसे पूछ जांच किया जाए कि भाई आप लोगों को फायरिंग करने की इजाज़त किसने दी है।
अगर मलिक रियाज मलिक अली ने दिया है तो उनके ऊपर भी एक्शन लिया जाए। तो बराए मेहरबानी इस चीज़ को, सब चीज़ों को गौर करके इन सब के ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए। मैं मीडिया का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, बहुत बहुत मेहरबानी उसकी कि वो दो कदम भर के यहाँ पे आए।